Hello everyone, welcome to my channel तो आज के tarot reading का topic है कि आपके जो lover है या future spouse जो है वो किस kind के lover है क्या वो lusty है, क्या वो emotional है, क्या वो cutie pie है किसी भी situation में वो हो सकते हैं किसी भी तरीके से वो जो है behave कर सकते हैं तो यहां पर मैंने दो pile रख रखे हैं pile number 1, pile number 2 आप इस image से चूस कर सकते हैं या फिर अपने zodiac sign से चूस कर सकते हैं उसी तरीके से pile number 2 है आप इस image से चूस कर सकते हैं या फिर अपने zodiac sign से चूस कर सकते हैं अगर आपने ये image चूस की है या फिर आपका zodiac sign इसमें से आता है तो चलिए देखते हैं आपके person जो है वो किस kind के lover है आपके लिए अ लार हमारे पास the dream next तार हमारे है हामनी next तार हमारे पास change उम्मीद्ध है आपको अच्छे से क्रेश दिख रहे हुगे cars next तार हमारे पास transformation next देख रहे थे कुछ cars two of pentacles, strength, temperance and justice उमीद है आपको सभी कार्स अच्छे से दिख रहे हैं तो यहाँ पर मुझे ओवरल एनर्जी जो नजर आ रही है यह व्यक्ति ऐसे है कि इनका exterior hard है लेकिन अंदर से बहुत जादा नरम है बहुत जादा जो है एक कह सकते हैं कि hopeless romantic caring व्यक्ति है चाहे वो male हो चाहे वो female हो कि जैसे हम कई बारी assume करते हैं कि जिस तरीके से हमें media में या films के थुरू दिखाया जाता है कि एक fairy tale जैसे है तो उनके मन में जो है कही ना कही वो fairy tale वाली जगा है जो वो सभी लोगों की तरफ जो है एक fairy tale की तरीके से है तो यहां पर card by card आपको बताती हूँ तो पहला card यहां पर dream आया है तो जो वो dream करते हैं जैसे कि मैंने पहले भी कहा है कि films को देखते हुए movies को देखते हुए जो media में हमें एक perception दी जाती है कि एक romantic family life जो है एक happy ending वाली जो life है वो कही न कहीं वो assume करते होंगे क्योंकि six number आया है lovers का card दिखाता है जमेनाय को दिखाता है communication में बहुत जादा अच्छे होंगे witty person होंगे अपनी बात को रखना पसंद करते होंगे लेकिन उनके मन में जिसके लिए जगा है वो जो जगा है वो कोई और व्यक्ती नहीं ले सकता है तो कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा romantic और caring nature के होंगे next आ रहा है harmony का card आया है ten number आया है कोई न कोई cycle जो है वो उनकी end हो रही है जिसकी वजह से जो है वो अपनी जिन्दगी में और ज़्यादा आगे बढ़ रही है इस समय present situation में या फिर ये भी हो सकता है कि वो जो है बहुत ज़्यादा एक peaceful calm nature के person है उन्हें जो है लड़ाई जगडा पसंद नहीं है किसी भी तरीके का conflict पसंद नहीं है किसी से बाचीत में भी disrespectful तरीके से बोलना या किसी को नीचा दिखाना ऊचा दिखाना ऐसा जो है उनका nature ही नहीं होगा अपने काम से काम करखना पसंद करते होंगे हाला कि वो बहुत ज़्यादा wise person है क्योंकि यहाँ पर मैं transformation का card भी देख रही हूँ fair person है balanced person है उनका heart chakra और third eye chakra दोनों ही activated हो चुका है क्योंकि उन्होंने अपनी life में experience लिया है next आ रहा है change तो वो जो है इस तरीके के person है इस तरीके के lover है कि अपनी जिंदिगी में प्यार को attract कर सकते हैं और उस प्यार को जो है या कह सकते हैं कि एक true love में believe करते होंगे वो एक magician की तरीके से है कह सकते हैं कि जो fated destiny है उनको ऐसा लगता होगा कि कोई जो उनकी fated destiny है वो जो है कभी ना कभी पूरी जरूर होगी ठीक है तो उनका इस तरीके का nature होगा कि अगर वो आपसे मिल चुके हैं तब और अगर आपसे नहीं भी मिले हैं तब तो भी वो जो है इस तरीके के mindset के विक्ती है कि वो ये सोचते हैं कि उनकी destiny में जो है वो बहुत जादा अच्छा लिखा है और आपको जो है वो उस तरीके से ही रखना चाहते है जो है depth है उनके पास कि उनको ये knowledge है कि जिंदीगी में क्या जो है किस तरीके से चलता है universe कैसे काम करता है हमें move forward कैसे करना है या फिर ये कह सकते हैं कि अगर phases को हम छोड़ कर आगे बढ़ रहे हैं तो उसमें भी जो है वो 100% या 2000% देना पसंद करेंगी मान दीजिए एक example के तौर पे मैं कह रहे हैं जरूर नहीं है या आपकी situation से relate करें कि अगर जो है आपका past कह सकते है affair जो है या कह सकते है कि जो past relationship है वो अच्छा ना रहा हो या उसमें कोई कमी हो या फिर कह सकते हैं कि किसी तरीके से आपकी compatibility ना बैठी हो तो ऐसा नहीं है कि उसका जो resentment है वो जो है आपके साथ continue करें वो ऐसे व्यक्ति नहीं है उसको जो है वो वही cut off करके छोड़ देंगे अगर आप उनसे दो साल बात पूछेंगे भी कि ऐसा कुछ हुआ था तो वो कहेंगी कि मुझे तो याद ही नहीं है तो इतना जादा वो move on करने में भी विश्वात स्टकते होंगे कि एक mentally बहुत जादा strong व्यक्ति है exterior उनका बहुत जादा strong होगा तेकिन अंदर से जो है वो बहुत जादा romantic व्यक्ति होंगे अगर उनका break up भी हो रहा है या भगवार ना करें किसी का divorce हो रहा है तो वो जो है उन्हें बहुत जादा effect करेगा mentally बहुत जादा effect करेगा emotionally बहुत जादा effect करेगा तो अंदर से बहुत जादा caring व्यक्ति होंगी next आरा two of pentacles आरा है flow जो life का flow है उसके साथ जो है वो आगे बढ़ना चाहते होंगे बढ़ने वाले व्यक्ति है उनको मालूम है कि जो एक उनकी इच्छा है और एक जो 3D में कह सकते है रियालिटी है उसमें जो है difference होता है लेकिन वो ये भी समझते हैं कि उनको जो है जो सही व्यक्ति है उसके साथ जो है वो जो इच्छा है वो पूरी कर पाएंगे क्योंकि उन्हें ये यकीन है अपने आप पर कि वो जो है हर चीज को balance कर सकते हैं चाहे वो wealth हो चाहे वो career हो चाहे वो love life हो चाहे वो health हो वो सभी चीज़ों को balance करना पसंद करते हैं next star is strength का काड़ा है 8 number आ रहा है तो काफी हतक जो 8 number है वो astrological charts में भी है काफी हतक intimacy को दिखाता है Saturn का number भी हो सकता है मैं ये कहना चाहूंगी कि यहाँ पर Leo energy आ रही है तो ऐसा नहीं है कि वो जो है सिर्फ softness दिखाते हैं जैसे मैंने पहले भी कहा है कि उनकी exterior जा उनका personality इतनी powerful है कि लोग जो है उनके पास आने से पहले पहले 2 second सोचते होंगी कि मैं इसको approach कर रहा हूं या मैं इसको साथ time pass करना चाहा रहा हूं तो वो जो है कही न कही possible ही नहीं हो पाएगा चाहे वो woman हो चाहे वो man हो कोई भी वस्ती हो सकता है और आप जो है ये बहुत अच्छी तरीके से समझते हैं कि true love की परिभाशा क्या है कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ physical intimacy है आप emotional intimacy में जादा यकीन रखते होंगी कि emotionally आपकी bonding किस तरीके की है तो यहाँ पर जो है romantic person बहुत जादा आ रहा है एक सारे temperance का काड़ा है Sagittarius energy है fun loving nature होगा adventurous nature होगा traveling बहुत जादा पसंद होगी थोड़ी सी कह सकते हैं कि physical desires भी थोड़ी जादा होंगे लेकिन वो जो है वो nurturer की तरीके से भी behave करेंगे चाहे वो एक ही person है तो उनकी जो masculine और feminine डोनों ही energies जो है वो काफी हद तक क्या सकते है balanced है ऐसा नहीं है कि किसी चीज की एक अधिकता है मानिए कि कोई man है ठीक है तो वो जो है उपर से ऐसे दिखते होंगे कि बहुत जादा powerful है या बहुत जादा strict होंगे लेकिन बच्चों से या woman से या और जो उनसे vulnerable है doctor side पे आते हैं उनसे वो प्यार से ही बात करना पसंद करते होंगे उनको respect देना पसंद करते होंगे ऐसे विखती नहीं है कि egoistic विखती हों कि मैं supreme हूँ आप supreme नहीं है मेरे सामने जो है आप छोटे हैं ऐसी चीज उनके मन में है ही नहीं खाला कि उनके मन में जो love की परिभाशा है वो एक emotional intimacy जादा है physical intimacy से यहाँ पर यह कह सकते हैं कि वो emotional person है बहुत जादा emotional person है उनका exterior चाहे जैसा भी हो कि वो अंदर से बहुत जादा emotions वाले कि अगर आपसे वो प्यार करते हैं तो वो वाके में ही प्यार करते हैं वो जो है सिर्फ society के लिए media के लिए या किसी और लोगों के दिखाने के लिए प्यार नहीं करते हैं वो सच में आपसे प्यार करते हैं चाहे आप उनको मान लीजिए भगवान ना करे ऐसा हो बट अगर आप उनको छोड़ भी देते हैं तो भी वो जो है unconditional love आपको हमेशा करेंगे अपनी last bit तक तो कही न कहीं जो आखरी सास तक जो है वो उस तरीके का प्यार आपके लिए या care जो है वो रहेगी उनके मन में हमेशा चाहे वो male हो चाहे वो female हो मैं एक overall energy की में बात कर रही है next आ रहा है last card आ रहा है हमारे पास justice का card है तो जैसे मैंने पहले भी कहा है कि उनकी exterior बहुत जादा कह सकते हैं कि tough है rough and tough है fair person है, balanced person है किसी भी तरीके के उनको conflict person नहीं है जूट उन्हें बरदाश नहीं होता होगा communication में बहुत जादा अच्छे होंगे कि वो अपनी बात को इस तरीके से कहते होंगे कि सामने वाले को convince कर लेते होंगे और यही शमता जो है उन्हें और जादा attractive भी बनाती होगी यहाँ पर मैंने हो सकता है sign बताएं हो, हो सकता है ना बताएं हो, तो मैं पहले ही बता देती हूँ Gemina energy मुझे दिख रही है यहाँ पर Leo energy दिख रही है Sagittarius energy दिख रही है Libra energy दिख रही है Sun, Moon और Rising हो सकता है कास्प में हो सकता है Venus energy हो सकती है और North Node भी हो सकता है तो इसमें किसी भी चीज में आप हो सकते है देखते हैं कुछ और कार्स उनकी personality से related किस तरीकी के lover है पहला का आड़ा आ रहे है Six of Pentacles और Next आ रहे है Nine of Chalices तो वही चीज है कि Six of Pentacles जो है आपसे सब कुछ लिया है लेकिन आपकी care नहीं करिए ऐसे व्यक्ति ही नहीं है बहुत जादा आपके लिए intensely feel करते होंगे Next आरा Nine of Chalices आ रहा है तो Nine of Chalices जो है वो Nine of Cups की एक energy है Wish Fulfillment का काड़ है आप उनकी wish fulfillment होंगी जब भी आपसे वो मिलेगा और आप जिस तरीके का assume करते हैं कि जो व्यक्ति मेरा partner हो वो मेरी care करे emotionally आप में invested हो ऐसा नहीं है कि आज बात कर ली दो दिन तक बाती नहीं करी है आपके साथ जो है वो emotionally invested है तब ही जो है वो आपके साथ इस तरीके की चीज में आना चाते है और उनके दिमाग में long term commitment वाले व्यक्ति है ऐसे नहीं है कि time pass के लिए चार महीने आपके साथ relationship रखा और पाच्वे दिन कोई और वो ऐसे व्यक्ति ही नहीं है चाहे वो male हो चाहे वो female है तो अगर आप approach करना चाहते है या आप यह जानना चाहते है कि आपके lover या जो future spouse भी है वो किस तरीके के होंगे तो यहाँ पर यह चीज आ लिए एक चीज मेरा ध्यान गया है हाला कि थोड़ा सा revealing हो जाएगा यहाँ पर six है और nine है तो 69 है आप समझदार है कि किस तरीके यह फिजिकल चीज उनके दिमाग में भी आती होगी नेक्स देख लेते हैं कुछ love messages तो यहाँ पर love messages में जो है पहली ही हमें image दिखा रही है कि जो heart है वो बहुत जादा passionate है तो ऐसा नहीं है कि passion नहीं है तेकि passion उसी के लिए है जिससे पहले वो emotional intimacy में आते है तो ऐसे व्यक्ती नहीं है कि सिर्फ और सिफ physical attraction के लिए वो चले जाएंगे पहले वो emotionally invested होना चाहते है उसके बाद जो है physical attraction में आना चाहते है और दूसे card भी यहाँ पर दिख रहा है कि soul connection है कि मन से जो है यह कह सकते कि body, mind और soul तीनों का एक proper balance है उसकी वजह से जो है काफी हद तक वो आपकी तरफ आना चाहते हूं जो है उनका nature इस तरीके का है एक चीज़ मुझे और नजर आ रही है कि ऐसा हो सकता है हाला कि ज़रूरी नहीं है सभी लोगों के लिए resonate करे कि वो moon ruled वाले व्यक्ति हो हो सकता है उनका birth number जो है 2 हो सकता है 11 हो सकता है 20 हो सकता है तो काफी हद तक जो है वो moon से govern होते होंगे थोड़ से moody हो सकते हैं लेकिन बहुत जादा ही emotional व्यक्ति हैं चलिए देखते हैं love messages क्या कहते है तो यहाँ पर transformation आया चीज को कहा था कि जिंदिगी को जो है वो इस अच्छी तरीके से जीना चाहते है जो चीज उन्होंने पीछे छोड़ दी है मतलब छोड़ दी है वो जो है उसे carry करके आगे नहीं बढ़ाते हैं तो वही चीज है कि वो depth वाले love में believe करते हैं वो जो है superficial love नहीं करते हैं कि सिर्फ society को या media को उपर तरीके से आपको दिखा रहे हैं कि बहुत अच्छा चल रहा है लेकिन अंदुरूनी तोर पे नहीं है अंदुरूनी तोर पे जो है वो एक soul हो जाएंगे आप दोनो एक जब भी आप union में आएंगे तो उस तरीके की nature उनकी मुझे यहां दिख रही है next आ रहा है embrace through each other you find the missing piece तो यह ultimate card है कि किसी व्यक्ति को कोई व्यक्ति complete कर रहा है तो इस तरीके की वो जो है lover होंगे question था कि वो किस kind के lover होंगे तो वो जो है एक romantic क्या सकते हैं hopelessly romantic होंगे चलिए देखते हैं इस energy से related को charms यहां पर मैं इसमें charms को set कर लेती हूँ एक चीज़ मैं भूल गई हूँ कि यहां पर love songs निकालने के तो मैं इसी में निकाल दूँए तो यहां पर जो पहला charm आया love आया है तो मुझे किछ कहने की ज़रूती नहीं है तो वो जो है एक unconditional love में ही बिलीव करते हैं starfish आई है star healing है कही न कहीं aquarius energy है एक जो कह सकते हैं कि वो जो अगर आपके साथ intimate होते हैं वो शादी के बाद ही intimate होने वाले व्यक्ति हैं वो ऐसे व्यक्ति ही नहीं है तो वो चीज़ जो है वो उनको healing देगी उनके दिल दिमाग पे जो भी उन्होंने उनकी जो exterior है उसमें जो है वो कहीं न कहीं heal होंगे और इस चीज़ का आपको बहुत ज़्यादा पता लगेगा कि वो जो है अंदर से कितने ज़्यादा soft है next आ रहा है यहाँ पर एक seesaw आई है कहीं न कहीं cutting को दिखा रहे है timber industry में हो सकते हैं उनका अपना business हो सकता है जरूरी नहीं है लेकिन अगर उन्हें जैसे कि मैंने पहले भी काया कि अगर cut off करने का मन उन्हें बना लिया है तो वो जो है फिर cut off ही कर देंगे चाहे वो व्यक्ति हो चाहे वो business हो चाहे वो जगा हो चाहे वो family member हो तो यह एक strengthful व्यक्ति है powerful व्यक्ति है जिसका heart जो है वो बहुत जादा कोमल है next आ रहा है यहाँ पर एक tea और kately आई है तो ऐसा हो सकता हुने coffee या tea का बहुत जादा शौक हो या फिर आप दोनों cafeteria में लिवाए तो चलिए देखते हैं इस energy से related वो जो है आपको किस तरीके का जो song है वो dedicate करना चाहते है और उसके जो है lyrics में आप देख सकते हैं तो पहला आ रहा है बे इंतेहा वेस टू का तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके की उनकी personality है या किस तरीके की उनके मन में आपके लिए emotions है I love you always, forever Donna Linska Next आप मेरी जिंदगी में आये हो अर्मान movie का तो ये जो है बहुत ही ज़ादा इस तरीके के intense गाने हैं जो कि उनके purity को दिखाता है भीमे धीमे जुबेदा movie का तो आप जो है इन गाने की lyrics को देख सकते हैं और उस तरीके की जो messages हैं वो आप receive कर सकते हैं तो file number one ये थी आपकी reading उम्मीद करते हूं आपको अच्छी लगी होगी अगर आपको मेरा content readings और energies अच्छी लग रही है तो please इस channel को like करें share करें, subscribe करें Thank you तो अगर आपने ये image चूज की है या फिर आपका zodiac sign इस में से आता है तो चलिए देखते हैं आपके person जो है वो किस kind के lover है हमारे पास celebration next आरा integration next आरा participation next आरा हमारे पास compromise आरा है reverse में next देख लेते हैं two of wants high priestess ace of wants और last card आरा हमारे पास lovers उमीदे आपको सभी cards अच्छे से देख रहे होंगे तो यहाँ पर मुझे overall energy जो ऐसी देख रही है कि यहाँ पर wants भी है high priestess भी है lovers का card भी है तो सारी चीजों का balance है ऐसा नहीं है कि physical intimacy नहीं है physical desires नहीं है physical desires है sensuality है emotional fulfillment है और mysteriousness भी है काफी जादा जो है इस तरीके का nature है या कह सकते हैं कि proper lust भी है love भी है और mysteriousness भी है उसके प्रति तो यहाँ पर जो है मैं cards को आपके सामने पढ़ रही हूँ कि पहला card जो है celebration का card आया तो आपके person जो है वो इस तरीके के lover है कि आपके साथ fun movements को create करना intimate movement को create करना आपके साथ घूमना फिरना बाहर जाना restaurant में जाना जो भी आपको पसंद है या वो उनको पसंद है जब भी वो उनको समय मिलता हो तो वो ज़रूर करना पसंद करते होंगी एक extrovert energy है introvert energy नहीं है extrovert energy है लोगों से बातचीत करना लोगों के साथ party करना जो भी चीज़े जो extroverts करते हैं वो जो है वो करना चाहते हैं हाला कि three number आया है three number जो है वो काफी हतक क्या सकते expansion को growth को development को भी दिखाता है और अगर हम three number astrological chart के हिसाब से चले तो Gemini भी रूल करता है तो बहुत जादा communication skill बहुत जादा अच्छा होगा ऐसा नहीं है कि वो आपकी तरफ अपनी feelings को express नहीं करेंगे चाहे वो emotional feelings हो चाहे वो physical desires की feeling हो वो दोनों ही चीज़ों को express करना चाहते होंगे next आ रहे integration आ रहा है तो integration जो है वो काफी हट तक इस तरीके की energy है कि दोनों चीज़ों को balance करना बहुत जादा पसंद करते होंगे कि अगर मान लीजिए crown chakra उनका बहुत जादा activated होगा समझदार इंसान है ऐसा नहीं है कि immature हो समझदार है किस समय क्या चीज़ की जरुत है वो जो चीज़ है वो करना चाहते होंगे उनकी positive side भी है और कह सकते हैं एक थोड़ी सी mysterious यह कह सकते है shadow वाली side भी है उन्हें मालूम है society में किस तरीके के rules है, social evils क्या है, कि society में कुछ evils भी है हमारी society में और कुछ positive दोनों का एक अच्छा balance लेकर आना चाहते हैं अपनी जिन्दगी को जो है सही दिशा देना चाहते हैं ऐसे व्यक्ति नहीं है कि गलती करें, वो गलती करने वाले व्यक्ति ही नहीं है, कोई मौका नहीं देते होंगे आपको कि आप point out कर पाएं, कि वो जो है आप गलत कर रहे हैं या गलती कर रहे हैं आपको इसके उपर पश्काना पड़ेगा ऐसे व्यक्ति नहीं है, बहुत ही जदर logical, practical व्यक्ति हैं समस्दारी से चलना पसंद करते होंगी हाला कि यहां पर lover की बात हो रही है और एक कह सकते हैं कि जो love को एक practical करीके से देखना मान दीजे कोई x y z व्यक्ति है वो बहुत ज़रा प्यार करता है लेकिन वो आपको commitment नहीं दे सकता तो वो प्यार बेकार है ठीक है, मैं थोड़ा bluntly बोल रही हूं लेकिन कही ना कहीं यह चीज होती है लेकिन यह व्यक्ति जो है वो logical person है कि अगर प्यार प्रेमभाव उसी से है जिसके साथ वो commitment कर सकते हैं उनके bills को pay कर सकते हैं अपने बच्चों की care कर सकते हैं बीवी बच्चे हैं या अगर आप female भी है तो आप अपने पती की बच्चों की देखभाल कर सकते हैं या वो भी जो है देखभाल कर सकते हैं उनके पास इतने funds हो कि वो जो है जो भी provide कर सके वो provider भी है protector भी है तो इस तरीके की energy मुझे यहां पर नजर आ रही है पार्टिसिपेशन है पोर नंबर आया है काफी हथा होम को parents को बहुत ज़्यादा attached होंगे family oriented होंगे अपने भाई भेहन से बहुत ज़्यादा प्यार करते होंगे और वो भी जो है उनके साथ जो है बहुत ज़्यादा synchronization है ऐसे नहीं है कि किसी की तरीके से घर में जो है दरार है या खटास है ऐसा नहीं है वो प्रॉपरली जो है family को family मानते होंगे और family ही बनाना चाहते है उनकी extreme sides भी होंगी ऐसा नहीं है आपको कभी कभी ऐसा लगेगा कि उनकी हर तरीके की side आपको दिख रही है as a lover भी दिख रही है चाहे वो आपके future spouse हो चाहे वो आपके lover हो उनको आपको ऐसा लगेगा कि कभी जो है ये व्यक्ति बहुत जादा नरम है और कभी जो है ये व्यक्ति बहुत जादा गरम भी है तो दोनों चीज़े उसमें exist करती है तो बस उसको जो है उसकी limits को कही push नहीं करना है बाकी कोई दिक्कत नहीं है आपके साथ जो है वो प्रेमभाव से ही रहना चाहते है next आ रहा है compromise आ रहा है compromise जो है वो reverse में आया है ये व्यक्ति जो है वो adjustment बनाने में believe करते हूं कि मान लीजिए कि आपके साथ किसी restaurant में जा रहे है तो वहाँ पर जो है जो भी आपने सोचा हो कि आप ये dish खाना चाहते हैं वो चीज नहीं मिली आपको तो वो जो ऐसा नहीं है कि वो जो है छोड़कर ही आ जाएंगे या कहीं और चले जाएंगे वो कोई बात नहीं दूसरी चीज ट्राय कर लेते हैं तो ये adjustment बनाना हुआ लेकिन compromise नहीं करते होंगे मान लीजे अपनी life में personal life होगी या professional life होगी कि कोई उनको जो है मान लीजे कि थोड़ा इस तरीके का हो गया कि कोई ये कह दे कि आपको ये करना ही करना है चाहे कोई भी कॉस्ट हो तो वो जो है उसको बिल्कुल नकार देंगे चाहे उसके कोई भी consequences हो कोई भी result हो तो वो इस तरीके के आप ब्लाकमेल कर लेंगे मुझे और मैं जो हूँ आपका गलत काम कर दूँगा नहीं करेंगे नहीं वो जो है उसको solution ढूंडने की कोशिश करेंगे लेकिन उनको ब्लाकमेल कोई नहीं कर सकता तो इस तरीके की कह सकते हैं कि दिमाग है उनके पास नेक्स्ट आ रहा है यहां पर टू ओफ वांट जो है एक प्लानर है स्ट्राटिजिस्ट है हो सकता है कि वो जो हैं बाहर जाने की सोच रहे हो अब जरूर यह सभी लोगों के लिए तोर्व सब्सक्ट करें लेकिन वो जो हैं अपनी कंट्री को छोड़कर या अपना स्टेट को छोड़कर जो है 5 रहा है दिख रही है एक सारा हाइप टीस्टिस का काड़ा है है पर बाते बहुत जब रिवील करनी पसंद नहीं करते होंगे हाला कि आपको बताते होंगे लेकिन आपको भी कभी ना कभी ऐसा लगता होगा कि इसको ठोड़ी थोड़ से misterious है ज़रो से जादा जो है ऐसा नहीं है की fun loving केरिंग नहीं है हर चीज बोलते होंगी नेरी सीमा के अनुसर के यह नहीं है कि एक sentence को बोलने के लिए चार पेज भरे वह ऐसे वैक्ती नहीं है एक तो एक ही sentence होना चाहिए तो इस तरीके के calculated व्यक्ति हैं समझदार व्यक्ति हैं अपनी intuition पर घरोसा करना उन्हें जादा अच्छी तरीके से मालूम है वह सामने वाले का दिमाग पढ़ लेते होंगे कहीं न कहीं उनको ऐसा लगता होगा कि सामने वाला जो है अगर उन्हें बे गेम खेल रहे हैं या क्या गेम खेलना चाहते हैं तो इस तरीके के nature है लावर में भी जो है अगर आप उनसे मान लीजिए आप जिद करें कि यह चीज मुझे चाहिए ही चाहिए और वो जो है उस समय नहीं लापके दे पाएंगे तो ऐसा नहीं है कि वो जो है बहुत जाद बहुत जादी वाली जो चीज है वो उसे बरदाश्ट नहीं होती होंगी उनको जो है मिच्चियोर व्यक्ती चाहिए चाहे वो में हो तो ऐसी चीज नहीं है कि आईसक्रीम खानी है तो खानी ही है आप बच्चे याशा बहुत उनके साथ नहीं कर सकते हैं वो एक wise person है नेक् वज़े से वहां आप से बहुत जादा प्रेम्भाव करते हो और है यहां पर प्रेम्भाव मैं इमोशनल डिजायर दैंडर ऑर इंज स्वा भी एक आफया है दोनों का बालंसिवेक्टी कय यह उला रहा कि ही कि दोनों THERE। 파ॉपर बैलंस्ट यहां आपको बताते होंगे आपके कानों में विसपर करना पसंद करते होंगे इस तरीके के अवराल जो है उनकी काइंड है। चलिए देखते हैं कुछ और सब्सक्राइब मर्स हैन के पीड़ा..थ मुझी सब्सक्राइब केर सब्सक्राइब.. चाहे वो kitchen में हो, चाहे वो room में हो, ऐसा ही कोई जगा नहीं बचेगी आपके घर में, कि वहाँ पर जो है, उन्होंने कभी न कभी आपको kiss ना किया हो, या hug ना किया हो, लेकिन वो जो kiss है, वो जो है काफी जादा, और काफी जादा जो है, उनके मन से आता है, ऐसा नहीं है कि उपरी तौर पर जो है उन्हें से physical desire चाहिए इसलिए वो आपके साथ ऐसा कर रहे हैं हो सकता है वो आपके साथ cuddling करना बहुत दा पसंद करें हो सकता है वो जो है आपको इस तरीके से किस करें जैसे कि हम छोटे में इनर्जी नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ जो है उस act में आने की जल्दवाजी है ऐसा नहीं है वो जो है आपको प्रॉपर टाइम देंगे और वो चीज जो है वो अपनी की तरह बहुत जादा जेंटल होंगे नेक्स आरा फॉर पेंटिकल जारा तो वही चीज है कि जहां पर जो है फिजिकल बॉड़ी की अट्राक्शन बहुत जादा है खासकर मेल के लिए कि आपकी जो फीमेल होंगी या वाइफ होंगी जिसके लिए आप देख रहे हैं तो उ उसके बाब जो है इंटीमेसी जो है वो फ्रीक्वेंट होती होगी उनकी जो अपर बॉड़ी पार्ट है वो जो है आपको जादा पसंद होगा बाकी आप समझदार है कि आपको क्या करने की जरूरत है चलिए देखते हैं यहां दोनों ही जो कह सकते हैं कि कार्ड में मुझे इसके फृजिकल डिजायर्स भी दीख रहे हैं फिजिकल बाडी की तरफ जो है कही न कहीं अट्राक्शन प्रॉपर है क्योंकि पहली जो इमेज है उसमें जो है वो कहीणा कहीं गौदस की तरीके से आपको देखते होंगी अगर आप एक मेल है आप फीमेल को इस तरीके से तो वो भी जो है कही न कही एक Greek God की तरीके से दिखते होंगे कि आपके मन में उनके लिए physical attraction बहुत जादा होगी तो वो चीज जो है कही न कही आप दोनों को ही पसंद होगी ऐसा नहीं है कि दोनों की consent नहीं है properly consent है नेक्स्ट में भी जो है कही न कही physical desires की बात हो रही है तो चलिए देखते love messages क्या कहते है तो यहाँ पर पहला जो love message आया है उसमें जो है काफी हर्तक आया है चीज कि freedom there is nothing stopping you the path is clear if you want it to be तो वो जो है कही न कहीं आपके साथ physical desires में आना चाहते हैं और आप भी जो है उनकी तरफ attract होते होंगे और उस situation में जो है आप एक दूसरे के प्रती जो भी hesitation है आपकी समाज में जो hesitation होती है उसको जो है उससे free हो जाना चाहते होंगे freedom यहाँ पर आ रही है नेक्स आ रहा है यहाँ पर passion आ रहा है magnetic seductive quality surrounds you at present enjoy it तो बहुत जदा passion है आप दोनों में ही equal passion होगा तो यहाँ पर जो है question था हमारा कि किस kind के lover होंगे तो यहाँ पर lust भी है और love भी है तो दोनों का जो है proper balance है तो चलिए देखते हैं इस energy से related को charms तो यहाँ पर मैं charms को set कर लेती हूँ तो यहाँ पर पहला charm आया टॉरस energy आई है मैंने पहले भी कहाँ आदा practical व्यक्ति है stability को जो है बहुत जादा महत को देते होंगे तो टॉरस जो है energy हो सकती है sun, moon, rising, venus, kasp में हो सकता है या फिर जो है बहुत जादा material wealth को बहुत जादा पसंद करते हैं next star यहाँ पर steam engine आया है तो धीरे धीरे अपने relationship को बढ़ाना पसंद करते हैं next star एक dolphin आया है तो friendly nature है ऐसा नहीं है कि आपके साथ friendly nature का नहीं है किसी भी तरीके की थोपा थापी नहीं है next star यहाँ पर एक high heel आयी है तो वो एक leadership quality वाले व्यक्ति हैं या आप leadership quality वाले व्यक्ति हैं तो वो जो है आपसे maturity की उमीद करते हैं और वो भी जो है mature होंगे तो इस energy से related कुछ love songs देख लेते हैं कि वो आपसे के लिए क्या कहना चाहते हैं तो पहला आ रहा है हमारे पास पहली पहली बार सिर्फ तुम तो सिर्फ तुम movie है उतमें जो गाना रहा होगा तो उतका आप lyrics देख सकते हैं कुछ और निकाल लेते हैं एकाश के हम कभी हां कभी ना movie का नेक्स्ट आ रहा है sex with you रहाना तो आप समझदार हैं कि किस तरीके के उनके thoughts हैं आपके लिए नेक्स देख लेते हैं आजा सनम मधूर चांदनी में जो पुरानी movie थी चोरी-चोरी movie जो पुराने time की थी तो वह जो है गाना यहां पर आ रहा है तो यहां पर भी जो है कहीं न कहीं balance दिख रहा है तो pile no.2 यह थी आपकी reading उम्मीद करती हूं आपको अच्छी लगी होगी अगर आपको मेरा content, readings और energies अच्छी लग रही है तो please इस channel को like करें, share करें, subscribe करें Thank you